राजस्थान की दो सौ विधानसभा सीटों पे भारतीय जनता पार्टी की लहर चलेगी, क्योंकि दो हज़ार अठारह के अंदर चुनाव हुए थे, उस दौरान कोटा के बारह जिले के अंदर राहुल गांधी आए थे। उन, उन्होंने कहा था कि राजस्थान में कांग्रेस की सरकार बनाइए, एक से दस की गिनती करिए, किसानों का सारा कर्जा माफ हो जाएगा। आज बड़े खेद के साथ में कहना पड़ रहा है कि राजस्थान में सरकार के पाँच साल कार्यकाल पूरा हो चुका है, उन्नीस हज़ार चार सौ पच्चीस किसानों की जमीन नीलाम हो चुकी है, कोई कर्जा माफ नहीं किया है। किसान प्रताड़ित है, दुखी है, बेरोजगार दुखी है, मजदूर दुखी है, व्यापारी दुखी है। और इस कांग्रेस के राज में महिला उत्पीड़न जबरदस्त हो रहा है, आए दिन सत्रह बलात्कार हो रहे हैं। जो राजस्थान का मुख्यमंत्री होने के साथ साथ में गृह मंत्री का चार्ज भी उनके पास है, लेकिन राजस्थान की सरकार को अपने हाल में छोड़ दिया है। इसको देखते हुए राजस्थान के अंदर डेढ़ सौ से ऊपर सीटें भारतीय जनता पार्टी के आने वाले समय में जीतेंगे।
तैंतीस परसेंट आरक्षण जो महिलाओं को दिया है, इसके बारे में क्या कहेंगे आप?
महिला आरक्षण की तो बात ऐसी है कि आज महिला कहीं ना कहीं अपने को असुरक्षित महसूस कर रही है राजस्थान में। जिस हिसाब जिस हिसाब से महिलाओं के तो उत्पीड़न है, बलात्कार है, आज स्कूल में बच्ची सुरक्षित नहीं है, हॉस्पिटल में सुरक्षित नहीं है, सड़क पे सुरक्षित नहीं है। मान के चले जो पहले योगी जी से पहले जो यू पी था, आज यू पी के जैसे हालात राजस्थान के बन गए हैं। और यू पी से जितने भी जो क्राइम करने वाले जो बदमाश थे, छुप के राजस्थान में इन गहलोत सरकार ने उनको शरण दी है। और इस वजह से आज महिला ही नहीं, पूरा प्रदेश का हर वर्ग दुखी है। इसमें महिलाओं का ही नहीं है, तैंतीस परसेंट जो महिला का जो आरक्षण जो मिला है मोदी सरकार के द्वारा, उससे एकदम से जो महिलाएं हैं उनका पूरा जो वोट प्रतिशत है वो मोदी जी के खाते में, भारतीय जनता पार्टी के खाते में दर्ज होगा। और दूसरा जो बड़ा जो माहौल जो बना है, जो आज ये विश्व के ऊपर जो अपने भारत की पहचान बनी है, आज जो और जो कंट्रीज़ है जो भारत के सामने झुकने को तैयार हुई हैं, भारत की सब जगह सहमति ले रहे हैं, इसका भी बहुत बड़ा प्रभाव है। जी ट्वेंटी का जो कार्यक्रम दिल्ली में हुआ है वो भी अपने आप अपने आप में ऐतिहासिक है, उसका भी बहुत बड़ा प्रभाव है। और आज हर युवा, हर किसान, हर महिला, हर नौजवान, तीन साल का पैदा हुआ बच्चा भी मोदी को लाना पसंद कर रहा है। तो मैं तो ये कहूँगा कि अब जो राष्ट्र राष्ट्रवादी विचारधारा, जो सनातन के बारे में सोचे, जो सब वर्गों को लेकर साथ चलने की बात सोचे, इसलिए मोदी जी को लाना अति आवश्यक।
भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र भाई मोदी जी हैं जो ऐसा कर सकते हैं। जो इतने वर्षों से जो का, काम रुका हुआ था उसको हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी मोदी जी ने लागू करने का जो काम किया है, उसके लिए समस्त भारत की महिलाएं और हम मातृशक्ति उनका बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हैं कि हमें उन्होंने इतना बड़ा दर्जा दिया और ये नारी शक्ति का जो मातृत्व का दो हज़ार तेईस का जो अधिनियम लागू किया है, ये बहुत ही अत्यंत शोभनीय है और हम लोगों के लिए बहुत उम्दा काम है।
राहुल गांधी जी कह रहे हैं बीजेपी दस साल बाद देने वाले आरक्षण, और हम चाहते हैं आज हो।
हर चीज़ हर मौके पर होती है। हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने जो कार्य किया है, ये नारियों को आगे लाने का वो अभी से ही है, वो लागू जो भी होगा व्यवस्था से वो होगा, लेकिन अभी से ही सबको आगे लाने का काम हमारे मोदी जी कर रहे हैं।